हेलो दोस्तों स्वागत है आप सब का आपने ही यूटूब चैनल लर्दिंग कैफे में आज से इस चैनल पर बीपीए सी संसटवे के लिए एक निव प्रेक्टिस सेट अस्टार्ट किया जा रहा है ये परभात पॉब्लिकेशन का बुक है जो कि डॉक्टर रंजीत सिंग सर के दुवारा निकाला गया है काफी बेहतरीन प्रेक्टिस सेट रहता है इनका ये आईएश है औल इंडिया रहिंक इनका उन्चास था इससे पहले हमने जो प्रेक्टिस सेट कॉम्प्लिट कराया था वो डॉक्टर रंजीत सिंग सर का है तो चलिए पहला सेट शुरू कर लेते हैं हमारा पहला कोईचन है निमलिकीत में से कौन सा सनरक्षी छेतर नीलगिरी बायोस्फियर रिजर्व का हिस्सा है नीलिगिरी बायोस्फियर रिजर्व भारत में वर्ष 1986 में अस्थापित पर्थम बायोस्फियर रिजर्व है यह पच्छिमी घाट में स्थीत है जो मालावार वर्षा वन के बायोग्राफिकल छेतर के अंतरगत आता है मुदू मलाई वन्नी जीव अभियारन्य वाइनाड वन्नी जीव अभियारन्य बांधिपूर राष्टिय उद्यान नागर होल राष्टिय उद्यान मुकूर्थी राष्टिय उद्यान और मौन घाटी इस आरक्चित छेतर में मजूद संरक्चित छेतर है तो आप्शन E इ का इतिहास मुख्यत उसके अभिलेखों से ही ग्यात होता है अभी तक उसके 40 से अधीक अभिलेख मिल चुके हैं इन अभिलेखों की भासा प्रक्रीत है जबकि ये ब्राहमी, खरोष्टी, आयमेक एवं युनानी लीपियों में लिखे गये हैं सरुपर्थम जेम्स इस इसुई में इन अभिलेखों को पढ़ने में सफलता पाई नेक्स्ट कोईचन निमलिखित में से कौन सी पहल मुख्य रूप से विज्ञान एवं प्रद्योगे की के छेत्र में महिलाओ की भागिदारी से जुरी है जिग्यासा, विज्ञान जियोती और साथी ये जो है महिलाओ के विज्ञान एवं प्रद्योगे की छेत्र में महिलाओ की भागिदारी से जुरा है तो आप्शन E इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से अधीक नेक्स्ट कोईचन देखिए बलेड ब्यूरिन परकार के उपकरन निमलिखित में से किस परंपरा के परिचायक लक्षन है तो ये जो है उच्च पुर्व पासान काल के ओप्शन E राइट आंसर हो जाएगा उच्च पुर्व पासान काल दोस्तो आपको यहाँ पे 2-3 सेकं नेक्स्ट कोईचन खाद उत्पादन परक अर्थव वेवस्ता सनबंदित है तो ये जो है नव पासान काल से सनबंदित है ओप्शन D राइट आंसर हो जाएगा नव पासान काल से परभास गिरी तीर्थ अस्थल है परभास गिरी जैन धर्म एवं हिंदू धर्म का परमुक धार्मिक अस्थल है यह कौशामबी जिले उत्तर परदेश में यमुना नदी के तट परस्थीत है ओप्शन E राइट आं आंसर हो जाएगा रामदास निमलिकित में कौन बिहार सोसलिस्ट पार्टी के संस्थापक थें बिहार सोसलिस्ट पार्टी का गठन वर्स 1931 में गंगा सरन सिनहा राम विरिक सिविनी पूरी और रामानंद मिस्र ने किया था ओप्शन E राइट आंसर हो जाएगा एक से कादंबरी और सिरा राइट आंसर हो जाएगा बानवट की कादंबरी नेक्स्ट कोईचन प्राय समाचारों में देखा जाने वाला सब्द असमर्फिंग किस्चे सनबंदित नहीं है तो यह जो है असमर्फिंग जो है धन सोधन की एक तकनीक है जिसमें बड़ी मातरा में न ब्रिटिस इंडिया किसने लिखी है हिस्टरी ऑफ ब्रिटिस इंडिया जेम सिमील की लिखी पुस्तक है इस पुस्तक में उन्होंने सामराज जिवादी दिरिष्टी कौन से भारती एतिहास का विवेचन किया है ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा जेम सिमील अगला क जिवेचन कायस्त सब्द का विवेच सरुपर्थम किस अस्मिलिति में मिलता है यागी वलग की अस्मिलिति में मिलता है ओप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कपीत राज सम्मेलन का सनबंद किस आंदोलन से है बारदोली आंदोलन से ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा बारदोली आंदोलन किंद्रिये भूजल प्राधी करन का गठन किया गया है पडियावरन अधिनियम 1986 के द्वारा नेक्स्ट कोईचन जुनाथन डंकन ने सन 1792 में संस्क्रीट कॉलेज के अस्थापना कहां की थी वारानसी में की थी ओप्शन डी हो जाएगा वारानसी वारेन हेस्टिंग्स दुवारा कलकत्ता मदर्सा के अस्थापना के बाद बारास के ब्रिटिस रेजिडेंट जुनाथन डंकन ने 1792 में बारास में संस्क्रीट कॉलेज के अस्थापना की भारत में अस्तिरियों को सिक्षा के अनुमती जो है किस ने दी थी डलहौजी ने ओप्शन ए हो जाएगा डलहौजी बोड अफ कंट्रोल के परधान चाल्स वूड ने जुलाई 1804 इस्वि में जुलाई 1804 को भारती सिक्षा पर एक व्यापक योजना प्रस्तूत की जिसे वूड का डिस्पेश कहा गया इस योजना में सिक्षा के उद्देश से माध्यमों तथा सुधारों पर विचार करने के साथ महिला सिक्षा पर भी पहली बार राज किये अस्तर पर परियाज की बात की गई गवर्नर्ण जनरल लौड डलहाउजी ने वूड डिस्पेश की सभी सिफारी से लागू कर दी निमलखित को सुमे औशुमेलित कीजिए और नीचे दिये गए कूट से सही उत्तर का चेन कीजिए तो यहाँ पर आपको सही कथन को चुनना है तो चलिए मिलान कर लेते हैं जमा मस्जिद, जमा मस्जिद जो है यहां पर हो जाएगा, हुशेन सासरकी, मोठ मस्जिद, सिकंदर लोदी, जांजरी मस्जिद, जांजरी मस्जिद जो है इवराहिम लोदी, हजार सितूर महल, हजार सितूर महल जो है अलावदिन खिल जी, कुवत उल इसलाम, दिन येवक ने बनवाया था तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्सन सी हो जाएगा इसका सही उत्तर अगला कोहचन देखिए सहायक संदी सुईकार करने वाला पर्थम राजी हैदराबाद था ऑप्सन भी हो जाएगा भारत में अंग्रेजी सत्ता की स्रेश्टता अस्थापि में अंग्रेजों से संधी की निमलिखित युगमों में से कौन सा सुमेलित नहीं है यहां पर आपको गलत कथन को चुनना है तो ऑप्शन ए देखिए सहर और किस राजी में है खंबम खंबम सहर केरल तो यह गलत है खंबम सहर तिलंगना में है इसके बाद परकासम आंधर पर करनाटक यह भी कासर गोड़ करनाटक यह गलत हो जाएगा क्योंकि कासर गोड़ केरल में है इसके बाद सीहो और मद्धिपर्देश यह सही है तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा एक से अधिक नेक्स्ट कोईचन देखिए निम लिखित मेंसे कौन सा विकल्प बढ़ते करम में सही है बढ़ते करम में आपको चुनना है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है लखनाव समझा होता सबसे पहले हुआ था 1916 में इसके बाद चमपारन सत्यागरा 1917 में इसके बाद सवी ने अवग्या आंदूलन 1930 इस्वी में हुआ था नेक्स्ट कोईचन निम्र में से किसे ओवेन मेरी डित के नाम से जाना जाता था लौड लीटन को ओप्शन ए हो जाएगा लौड लीटन को ठागी को समाप्त करने का स्रे किसे जाता है स्ली मैन को रेग्यूलेटिंग एक्ट के द्वारा सरोपर्थम सुप्रीम कोट के अस्थापना कहा की गई थी कलकत्ता में 1773 इस्वी में रेग्यूलेटिंग एक्ट के तहद 1774 इस्वी में कलकत्ता में सुप्रीम कोट के अस्थापना हुई जिसमें एक मुख्य न्याधिस तथा तीन अन्नी न्याइधीशों की न्यूक्ती हुई निमलिखित में से घटना नुसार कौन सा विकल्प बढ़ते करम में सत्य है बढ़ते करम में कौन सा कथन जो है जो सही है तो option C इसका राय टांसर हो जाएगा पलासी का यूद 1700 संताबन इस्यू में वांडी बास का यूद 1760 इस्यू में बक्सर का यूद 1764 इस्यू में हुआ था सत्ती सोधक मंडल के अस्थापना किसने की जो तीवा फूले ने option D हो जाएगा सत्ती सोधक मंडल के अस्थापना बंबई में 1873 इस्यू में जो तीवा फूले ने की इन्हों ने गुलाम गिरी नामक पुस्तक लिखी है सन 1906 इस्वी में कॉंग्रेस का अध्यक्ष कौन था 1906 इस्वी में कॉंग्रेस का अध्यक्ष दादा भाई नोरोजी थे ओप्शन ए हो जाएगा 1906 इस्वी में कलकत्ता में संपन हुई भारतिय राश्टिय कॉंग्रेस अध्यक्ष दादा भाई नोरोजी ने की कलकत्ता अध्यक्षन में पहली बार सोराज सब्द का पड़ियोग किया गिया सूची एक को सूची दो के साथ सुमिलेत कीजिये और नीचे देएगे कूर्से सही उत्तर का चेन आपको करना है तो चलिए मिलान कर लेते हैं नामदेब जो है यह महराष्ट से सनबंदित है चैतन्य चैतन्य जो है पच्छिम मंगाल से सूरदास उत्तर परदेश नानक पंजाब तो इसका सही उत्तर ओप्शन सी हो जाएगा नेक्स्ट कोईचन बंबय में नौ शैनिक विद्रुः कब घटित हुआ था फरवरी सन 1946 इस्वी में ओप्शन ए हो जाएगा उनिस्वी इस्वी में टेली ग्राम गुरूप जोयन करके आप इस पीडियेव को डानलोड कर लिजिएगा नेक्स्ट कोईचन अकबर के शैनि अभियानों को कालकरम में सजाईए और नीचे दिये गए कूट से सही उत्तर का चेन कीजिए तो सब से पहले जो हुआ था मालवा का यूद हुआ था पंदरसो एकसाट इस्वी में इसके बाद गुजरात पंदरसो बहत्तर से तिहत्तर इस्वी में इसके बाद कास्मीर पंदरसो च्यासी इस्वी में कास्मीर के बाद हल्दी घाटी हल्दिगाटि जो हुआ था 1576 इसके बाद सिंध हुआ था सिंध जो हुआ था 1595 इसके बाद अली असीर गड 1601 इसके बाद तो इसका सही उत्तर जो है option c हो जाएगा यहाँ पर भी आपको मिलान करने वाला है सूची एक को दो के साथ मिलान करना है इसपात उतपादक लोह ऐस का सुरोध जो है वो आपको यहाँ पर मिलान करना है तो चलेए मिलान कर लेते हैं भधरावति भधरावति जो है केमान गुंडी ऑप्शन ये- Amadhyayłem Binadhyay बैं principal जो उच्प को दो के साथ मिलान करना है फसल और परमौक उतपादक छेत्रे तो इसको भी चलिए मिलान कर लेते हैं नारियल, के लिए परमौक उतपादक छेत्र है पापुआ, निवगीनी, केला के लिए जो है इकवेडोर, मुंग 내용 के लिए सिनेगल चाई के लिए किन्या तो ऑप्शन एस का सही उत्तर हो जाएगा निम लिखित में से कौन भारत की सीमा में अस्थिर एकमात्र सक्रिये जुआला मुखी है बैरन दूइप ऑप्शन भी हो जाएगा बैरन दूइप भारत में भरंशन घाटी में बहने वाली न दी नर्मदान दी है निम लिखित में से कौन और जैवी घटक नहीं है सैवाल सैवाल जो ये जैवी घटक है वेगनर के अनुसार महा दूइपिये परवाह के लिए निम लिखित कौन सा बल उत्तरदाई था जुआरिये बल ऑप्शन टी हो जाएगा जुआरिये बल नागा जन जाती की बस्तिया समानित अवस्तित होती है कटक सीखडो पर ओप्शन बही हो जाएगा कटक सीखडो पर निम लिखित में से कौन सा योग में सुमेलित है यहाँ पर आपको सही कथन को चुनना है तो ओप्शन एदेखिए कार पेंटिरिया की खारी इटली तु ये गलत गलत है कार पेंटेरिया की खारी जो है आस्ट्रेरिया में स्थीत है पो हाई की खारी थाइलेंड यह भी गलत है पो हाई की खारी कमबोडिया में स्थीत है इसके बाद टोंग कींग की खारी मलेशिया यह भी गलत है टोंग कींग की खारी व्यतनाम में स्थीत है इसके बाद म मरुभूमी में अस्थीत है काला हारी में बूसमेन सान के नाम से भी जाने जाते हैं अफरीका के काला हारी मरुवस्थल में बूसमेन निवास करते हैं फ्रित्वी का सरवादिक आयतन और डरवीमान और रवीमान आंतरीक क्रोड में पाया जाता है पुटापिय सकती मुंखित या भूतापिय सकती नवी करनी है मिन्सट दूरोय सानती परकिया, 2015 मिन्स्ट द्टीरव निम्लिख्यूत की अधिनियम दुवारा के इंद शासित पर देशों की आवधारनाको भारतिय सम्हिधान में प्रस्तूत किया गया था सातवा समिधान संसोधन 1956 के दुवारा option B इसका राय टांसर हो जाएगा निम्लखित में से कौन परसांद महासागर में अस्थीत नहीं है मेरियाना टॉंगा और इसके बाद अल्यूशियन ये सभी परसांद महासागर गर्त है जबकि सुन्डा सुन्डा जो ये हिंद महासागर की गर्त है तो option C इसका राय टांसर हो जाएगा ये परसांद महासागर में अस्थीत नहीं है निम्लखित में से कौन भौमी की ये काल सीलाओ के अभिनव जमाओ से विशेशित है होली सीन option B हो जाएगा होली सीन यलो स्टोन नेशनल पार्क अवस्तित है यलो स्टोन नेशनल पार्क सन्युक्त राजी अमेरिका में अस्तित है option C इसका राय टांसर हो जाएगा सन्युक्त राजी अमेरिका में धावलाधर तथा पीर पंजाल की महत्यपुर्ण सिरेनिया अवस्तित है लगु हिमाले में अवस्तित है निमलिखित में से कौन एकेशवरवादी संत है एकेशवरवाद से तातपड़ी एक इसवर की सत्ता को मानने से है उत्तर भारत में कबीर, नानक, रैदास, धन्ना ऐसे संत हुए जो एकेशवरवाद के पोसक्त है जबकि तूलसी दास एकेशवरवाद नहीं है तो यहां पर इसका राय टांसर हो जाएगा एकेशवरवाद संत जो है एक से अधिक है कबीर है गुरु नानक है रैदास है भारत में कौन सी मिट्टी सरवादिक छेदफल पर फैली है जलोड मिट्टी भारत में अ अनुपातिक परति निधित्तु परनाले की वेवस्ता से कोटा निम्ण में से कौन सी संस्ता होती है जितने मत एक सदस्टी को निर्वाचित घोशित करने के लिए आवसेख होते हैं आप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोईचन देखिए भारत में दल विहि परजातंत्र का परति पादन एम एनराय महात्मा गांदि विनोवा भावे एवं परकास नरायन ने किया किन्तु दल विहिन परजातंत्र के खिलाद का व्यवस्तित विश्लेशन अ मल्मन देखिए निम्ण में से किसे दवाब समुष माना जा सकता है भारतियराश्टियर2 म कॉंग्रेश को दवाब समूं माना जा सकता है सन्विधानिक सासन का अर्थ है राजा के सासन पर आधारित सासन निम्लिकित में से कौन संसदिय सासन परनाली का अविच्छेदम तत्व है कारिपालिका विधाईका का विलियन संसदिय सरकार में मंत्री मंडलिय उत्तरदायत्यु की आर में नौकर साही पनपती है यह कथन किसका है तो यह कथन रैमजे मियोर का है औप्चन यह हो जाएगा रैमजे मियोर केंद्र में अंतरीम सरकार की अस्थापना हुई थी कैबिनेट मिशन के आने के बाद पर्थम अंतरीम सरकार की घोसना 24 अगस्ट 1946 इसजी को की गई इसके बाद कैबिनेट मिशन जो है वो कैबिनेट मिशन मार्च 1946 में आया था उसके बाद अगस्थ 24 अगस्थ 1946 को अंतरिम सरकार की गठन गोसना की गई थी तो option D का right answer हो जाएगा है कैबिनेट मिशन के आने के बाद अगला कोईचन निमलिखित में से कौन से दलका परतिनी धित्तु भारत की सम्विधान निर्मान सभा में नहीं था हिंदू महाशभा भारत के संसदिये इतिहास में पर्थम बहिड गर्मन का नेतिर्तु किस ने किया था पर्थम बहिर गमन का नेतिर्टु किस ने किया था फिरुद सा मेहता ने किया था भारते सम्विधान में किस संसोधन द्वारा आंतरिक और शांती सब्दों के अस्थान पर ससत्र विद्रो सब्दों का पड़ियो किया गया तो इसका जो राइट अंसर है ऑप्शन E हो जाएगा 44 वा सम्विधान संसोधन के तहट नेक्स्ट कोईशन भारते सम्विधान की आठवी अनुसूची में कितने भाशाओ का उल्लेक है बिरानेवा सम्विधान संसोधन अधिनियम के दौरा सम्विधान के आठवी अनुसूची में बोडो, डोगडी, मैथली और संधाली भासा जोड़ी गई इस परकार आठवी अनुसूची में कूल भासाओ के संख्या 22 हो गई बारत के परधान मंत्री नियुक्त होते हैं अनुचेद 75 एक के अनुसार परधान मंत्री की नियुक्ति राष्टपती करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्टपती परधान मंत्री की सलाह पर करेगा निम्लिकित में से कौन सा अध्योगिक अवस्थत्ता का ततकालिक संकेत नहीं है लाव में कमी स्वर्ण बूलियन मान का सन्बंद किस्से है स्वर्ण के आयात और निर्यात पर कोई पाबंदी न होना विशु बैंक का एक अन्नी नाम है विशु बैंक का एक अन्नी नाम अंतराश्टिये, पुनर निर्मान तथा विकास बैंक वर्गिज कोडियन किसे सनबंद है? वर्गिज कोडियन जो है ये सोवेत करांति से सनबद है विदेशी मुद्रा दर का अर्थ वह दर है जिस पर एक देश की मुद्रा का व्यापार किया जाता है विदेशी मुद्रा बाजार में किसी अन्नी देश की मुद्रा के लिए मुद्रा अस्पीती के समय के दोरान कड की दरों में निमलिखित में से क्या होगा विरीधी होगा option ए हो जाएगा मुद्रा अस्फिती के दोरान कड़की दरों में कोई भी देश विरिधी करेगा जिससे मुद्रा की तरलता समाज में कम हो सके नेक्स्ट कोईचन निम्न में से कौन सा एक वेकलपिक धन का उदाहरन है चेक वेकलपिक धन या एकचिक धन वह धन है जिसे स्विकार करना या न करना प्राप्त करता कि एकच्छाप निर्फर करता है इसमें चेक बैंक ड्राफ्ट यातरी चेक परतिग्या पत्न तथा हुंडी सामिल होते हैं लगू उद्योगों के लिए उच्चतम वित निकाई कौन सा है सीड़ी ऑप्शन भी हो जाएगा सीड़ी भारतिये और द्योगी की विकास बेंक की अस्थापना कब की गई थी ऑप्शन ए राइट अंसर हो जाएगा जुलाई 1964 भारतिय अश्टोक बाजार का वी नियमन और परिवेक्षन किसके दुवारा किया जाता है सेवी के दुवारा भारतिय अश्टोक बाजार का वी नियमन और परिवेक्षन सेवी के दुवारा किया जाता है अगला कोईचन देखिए ताप गतिकी का पर्थम नियम समानेतिया किस्चे सनबद मामला है उर्जा के संदक्षन के नियम पलांक नियतांग की यूनिट क्या है एक स्वेत तथा चिकनी सत्थ कैसी होती है ताप की खराब अव शुसक तथा अच्छी प्रावर्तक अभी किरिया उस्मा निर्भर नहीं करती है उस पत पर जिससे अंतिम उत्पादक प्राप्त किया जाता है दो धातुओं का सुल्डरन किसके गुन के कारण संभव है आसंजन के कारण, option D हो जाएगा जब किसी पासान खंड को पानी में डूबोया जाता है तो वह समान में पानी को विस्ताफित कर देता है आईतन, option D हो जाएगा जब किसी पासान खंड को पानी में डूबाया जाता है तो वह समान आईतन में पानी को विस्ताफित कर देता है निमलिकित में से अधीक जलन किस से पैदा होती है भाप से ओप्शन सी हो जाएगा भाप दोस्तो अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ सा नेटिफिकेशन बेल को दबा के ओल पे किलिकीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नेटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा से शेयर किजिए आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है पदार्थ का परमानू किसने परतिपादित किया था पदार्थ का परमानू सिधान डाल्टन ने परतिपादित किया उनके अनुसार पदार्थ अत्यांत छोटे छोटे औविवाजी कनों से मिलकर बना होता है जिन्हें परमानू कहते है कौन से दो आधारभूत बल को न्यूट्रोनों के बीच आकरसक बल उपलब्ध करा सकते है गुरुत्तुए और नाभिकिये परमानू ततु संख्या 29 किस से सनबंदित है डी बलोक से सनबंदित है निमलकित में से किस देश की सीमा कैश्पियन सागर से नहीं लगती कैश्पियन सागर से किस देश की सीमा नहीं लगती तो जो जिस देश की सीमा लगती है वो देश है सबसे पहले समुद्र के वो जो कैश्पियन सागर है तो कैस्पियन सागर के उत्तर पुर्व में कजाखस्तान है उत्तर पुर्व में दक्षिन पुर्व में तुर्किमेनिस्तान है दक्षिन में इरान है और दक्षिन पक्षिम में अजरबैजान है और उत्तर पक्षिम में रूस है अर्मेनिया और चीन की सीमा जो है नहीं लगत पुरानी किताबों का कागज भूरा किस कारण होता है। खट्टे सुवाद के लिए कोशिकाय जिनहां के किस भाग में होती है पार्शु भाग में पसू प्रोटीन को पर्थम सिरिनी का प्रोटीन माना जाता है क्यूं कि यह अनिवारी अमीनो एसीड में भरपूर होता है निमलकित में से वह पदार्थ कौन सा है जो 14 वर्ष की आयू तक के बच्चों के विकास के लिए अत्यन्त आवस्यक है प्रोटीन ओप्शन एसा उत्र हो जाएगा प्रोटीन लाल चने से कौन सा एंजाइम मिलता है डाइस्टेस ओप्शन डी हो जाएगा डाइस्टेस लाल चने में डाइस्टेस नामक एंजाइम पाया जाता है लाल चने को अरहर और तूर के नाम से भी जाना जाता है जो विकासी देशों में उगाई जाने वाली परमुख दलहनी फसल है एंजाइम होते हैं एंजाइम जो है प्रोटीन होते हैं अप्शन भी हो जाएगा, एंजायम परमुक रूप से प्रोटीन होते हैं, एंजायम एक कार्वनिक पदार्थ है, जो की एक रसाइनिक अभिक्रिया को 10 to the power 10 गुना बढ़ा सकता है, एंजायम की खोज सरुपर्थम जर्मन विज्ञानिक कुहुने ने की थी, लार किसके असकंदित करने वाला एंजायम है, रेनीन ओप्शन हो जाएगा, जठर रस में रेनीन नामक पाचक एंजायम पाया जाता है, जो दूद के पाचन में सहाइता करता है, रेनीन दूद को दही से असकंदित करने वाला एंजायम है, निमलखित में से किसका संसलेशन यक्री द तॉमस साइरो मालाबार कैथोलिक चर्च केरल के थिरिसूर जीले के पालायूर नामक अस्थान परस्तीत है तो आप्षन सी इस का राइट आंसर हो जाएगा केरल में यह बावन इस्वी में सेंट थॉमस द्वारा अस्थापित किया गया यह चर्च भारत में सबसे पुराना है पटना जिले की सीमा किसके साथ साजा नहीं होती है पटना जिले की सीमा जो है मुंगेर और सेखपूरा मुंगेर और सेखपूरा के साथ साजा नहीं करती है तो आप्षन इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से अधिक निमलिखित कतनों में से कौन सा सही है तो यहाँ प उत्रोत्तर अथवा दो उत्रोत्तर गर्थ किये मध्धी की दूड़ी को तरंग धरी कहते हैं इसके बाद एक स्किर्णों के विवर्तन दौरा क्रिष्टलों की संरचना का अध्यन किया जाता है तो यह सही है रडार में रेडियो तरंगों की सहायता से अस्थीर तथा गतिमा दोनों परकार के वस्तों का पता लगाया जा सकता है यह भी सही है अवड़क्त तरंगे विद्यूत चुम्बो के तरंगों का एक परकार है तो यह भी सही है तो आपको सही कतन को चुनना है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन E एक से अधिक बिहार के लौंगी भूया नाम के एक किसान ने तीस वर्ज की करी मेहनत के बाद तीन किलूमेटर लंबी नहर का निर्बान किया लौंगी भूया को दूसरा माउंट मैन कहा जाता है नेक्स्ट कोईचन बिम्बिसार ने ब्रहमा दत को पराजित कर कौन सा राज्य जीता अंग को जीता ओप्श सो तक शासन किया नां मौकरी सासक ने किसे प्राश्ट कर मगद के अधिकांस भाग को जीत लिया कि धा मोदर गुप्ट को मैञेका दामदर गुप्ट स्कूर्च्छा बल्मुकों संधर्वित करता है साथ सूरक्षा बल जो असंब राइफाल्स सीमा सूरक्षा बल कें दरीय और द्योगिक शुरक्षा बल केंदविए रिजर्व पूलिस भारत तिब्बत सीमा पूलिस राष्टिय सूरक्षा गार्ड न राष्टिय chances तूझलाक 1324 यह बंगालल अभियान से वाप्सी पर ग्यासुदिन तूगलक ने बिहार के करनाट वंस के समराट हरी सिंगको प्राजित कर उसके राज जी पर अधिकार कर लिया इस यूज़ुसे करनाट वंस का अंत्त हो गया तथा हरी सिंग करनाट वंस के अंतिम साशक साब प्रफिति में उन्नती हुई तो यह सई है कांची में मुक्तेशुवर मंदिर का निर्मान कराया यह भी सई है इसके दरबार में पेरु देवनार्थ है तो यह गलत है अलवार संथ तीरुमल पल्लव नरेश नंदी वर्मन तृतिय के दरमार को सुशोवित करते थे तो इसका जो सही उतर है option E हो जाएगा एक से अधिक बिहार के छेतर में सरुपर्थम कौन आये बिहार के छेतर में सबसे पहले पुर्तगाली आये option C right answer हो जाएगा पुर्तगाली ने बंगाल में हुगली में अपनी वयापारी कोठी बनाई यह लोग चीनी मिटी बरतन तथा मशाले अपने साथ लाते थे और सूती वश्तर ले जाते थे नेक्स्ट कोईजन 1763 इस्वी में पटना अस्तीद अंग्रेजों की फैक्ट्री पर किसने अधिकार कर लिया था नवाब मीर जाफर ने बिहार का प्रिथक प्रांथ के रूप में गठन कब हुआ था 1912 इस्वी में भारत के सम्विधान में पहला संसोधन किस राज्जी के कारण हुआ पहला संसोधन जो है बिहार के कारण हुआ बिहार राजी के जेपी आंदोलन या सनपूर्ण करांती से सनबंधित कौन सा कथन असत्य है यहाँ पर असत्य कथन को जो है आपको चुनना है तो इसका जो गलत कथन हो जाएगा option D right answer है यह आंदोलन option D हो जाएगा यह आंदोलन को कॉंग्रेस का समर्थन परात यह गलत है क्योंकि इस आंदोलन को कॉंग्रेस का समर्थन परात नहीं था संकरपूर नामक जगह पर टेली, कौम या अस्टे टाइट सोप अस्टोन खनीज पाया जाता है वो बिहार के किस जिले में अस्तीत है तो ये बिहार के मुंगेर जिले में अस्तीत है बिहार के सारन प्रमंडल में जिलो की सही संख्या कितनी है सारन परमंडल में जिलो के संक्या तीन है सारन, सीवान तथा गुपाल गंज आप्शन सी हो जाएगा तीन बिहार सरकार हर साल 23 अप्रिल को विजे दिवस के रूप में किस महान सहीद को सरधांजली अर्पित करने के लिए मनाती है वीर कुवर सिंग गंगा के दक्सनी मैदान में निमलिखित में से कौन सी नदी परवाहित नहीं होती है बागमती नदी जो है ये परवाहित नहीं होती है बिहार में कावर जील पक्षी अभ्यारन ने कहां अस्थीत है सारन में अस्थीत है नहरो द्वारा सबसे अधिक सीचाई बिहार पर्देश में किस छेतर में होती है तो सबसे ज़्यादा रोहतास में होती है भारत का सरवादिक लिची उत्पादक्ता इवं उत्पादन वाला राजी कौन है बिहार है, बिहार में भारत का लगभग 71% लिट्की का उत्पादन होता है बिहार में रेशम उत्पादन से सन्बंदी तसर और रेशम की इकाया कहां अस्तीत है भागलपूर में अस्तीत है निमलिकित में से कौन सही सुमेलित है ओप्शन ए देखिए एजटेक सभिता मेक्चीको ये सही है माया सभिता ब्राजील तो ये गलत है माया सभिता मेक्चीको से सन्बंदीत है फार्ची सभिता इरान ये भी सही है इंकाल सभिता एक्वाडोर ये भी सही है तो यहाँ पर आपको सही कथन को चुनना है तो option E इसका right answer हो जाएगा एक से अधिक Next question जनगन्ना 2011 के अनुशार बिहार के सब से कम जनसंक्या घनतुवारे जीले का सही करम बढ़ते करम में कौन सा है कैमूर, जमूई, बाका, पच्छिम चमपारन राजगीर के गिरीद कूट परवत परमगद के किस साशक को भागवान बुध ने बहुत धर्व में दिक्छित किया था बिम्बिशार को पावापूरी में अस्थित कमल रूपी तालाब के बीच निर्मित जल मंदिर का सनबंद किस्ते है जैन धर्म से पावापूरी में अस्थित कमल रूपी तालाब के बीच निर्मित जल मंदिर का सनबंद जैन धर्म से है पावापूरी में महावीर की मृत्ति हुई थी जिस जगह पर इनका अंतिम संस्कार किया गया वहां कमल रूपी तलाप के बीच जलमंदिर का निर्बान किया गया है इसके बाद mathematics का question है तो इसको आप आराम से solve किजिए इसका जो सही उतर है वो मैं आपको बता देता हूँ पांच अंको की सब से बड़ी संख्या का पता लगाए जो 7, 9, 11, 13 और 15 से विभाद जी हो तो इसका जो सही उतर है option D हो जाएगा 98,280 आठ वेक्तियों के समुह का औसत वजन 2.5 किलो बढ़ जाता है जब 54 किलो वजन के एक वेक्ति की जगह एक नया वेक्ति ले लेता है नया वेक्ति का वजन कितना है 74 किलो गराम 17 सदस्चियों को 9 और 8 सदस्चियों के बैठने की चमता वाली दो पंक्तियों में कितने तरीके से बैठाया जा सकता है तो इसका सही उतर option D हो जाएगा ये वुलीन ने तीन किस्मों के समान संख्या में कंगन खड़ी दी जिनकी कीमत परती नग 30, 35 और 65 रुपया है उन्होंने सभी कंगन के लिए कूल 1690 रुपय खर्च किया उन्होंने परतेक परकार की कितने कंगन खड़ी दे 13 खड़ी दे 8 गुने 9 पलस 3 गुने 12 पलस 3 बाई 12 गुने 3 पलस 81 बाई 9 बराबर जो एकोल टू इस सबको स्वल्प करने के बाद कितना आएगा तो इस सबको स्वल्प करने के बाद 2.46 आएगा अगर Q, P के 20 परतिसत के बराबर है और R, Q के 30 परतिसत के बराबर है तो नीमनी में से कौन सा विकल्प R के 30 परतिसत के बराबर है P का 1.8 परतिसत एक लड़की 5 किलोमेटर परति घंटे 10 किलोमेटर परती घंटे और 15 किलोमेटर परती घंटे की रफ्तार से कूल 55 मिनट में 3 समान दूरिया तै कर लेती है उसके दुआरा तै कूल दूरी क्यात करें तो उसके दुआरा तै किया गया कूल दूरी 7.5 किलो मीटर होगा यदि दिसम्बर 15 2005 को सनिवार था तो दिसम्बर 15 2004 को कौन सा दिन था सुक्रवार एलिस, बब और चारली एक कमपनी में भागिदार है एक विशेस वर्ड्स के दोरान एलिस को लाब का एक तिहाई भाग मिला बब को लाव का एक चोथाई मिला और चौरली को सेश मिला जो की 5,000 रुपेय है एलीस को कितना लाव मिला एलीस को 4,000 रुपेया मिला एक थैले में 305 रुपेय की रासे चार रेशियो 5 रेशियो 7 के अनुपाद में 25 पैसे 10 पैसे और 50 पैसे की सिक्के है करम से परतेक परकार के सिक्कों की संख्या का पता लगाए किस नदी को विश्व की सबसे कमजोर वाटर टावर में से एक के रूप में चैनित किया गया सिंधु नदी को भारत में सिटिलाइट फोन का इस्तेमाल करने वाला पहला राष्टिय उद्यान कौन सा है काजीरंगा नेशनल पार्क असम भारत ने किसके साथ कनेक्टिवीटी पार्टनर्शिप शुरू की है जिसका उद्यसी परिवहन उर्जा डिजिटल और लोगों के भी संपरकों पर सहयों को बढ़ावा देना है यूरोपिय संख के साथ राष्टपदी ने किस विधान सभा के सताबदी वर्शमारों के अवसर पर सनबोधित किया बिहार विधान सभा को नेक्स्ट कोईचन कौन सा देश नैनो यूरिया का वा निजिक उतपादन करने वाला दुनिया का पहला देश बना है भारत बना है नेक्स्ट कोईचन नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन योजना किस ने लॉंच किया था निर्मला सीता रमन ने किंद्रिय वितमंत्री निर्मला सीता रमन निमलिखित में से किस महत्वपुर्ण अंतराष्टिय संस्ता ने हाल ही में भारत को अपना पुर्ण कालिक सदसी बनने के लिए आमंतरित किया है अंतराष्टिय उर्जा एजेंसी नेक्स्ट कोईशन देखिए किस संस्ता द्वारा वैस्विक जलवायू जोखिम सुचकांक जारी किया जाता है जर्मन वाच के द्वारा जारी किया जाता है ऑप्शन भी हो जाएगा जर्मन वाच बरसपती ट्रोजन छुद्र गड़ोह का पता लगाने के लिए नाशा द्वारा किस मिशन को लंच करने की घुषना की गई है मिशन लूसी डिटॉक्सिंग पाइलट प्रोजेक्ट किस नदी से सन्बंदित है तो ये जो है लूखा नदी से सन्बंदित है किस संस्थान द्वारा इकोलोजिकल थ्रेट रिपोर्ट जारी की जाती है इंसिच्यूट ओफ इकोनोमिक्स एंड पीस के द्वारा हाल ही में अब्दुल कादिर खान का निदन हो गया यह कौन थे तो यह जो है पाकिस्तान के परमानु वेग्यानिक थे निमलिखित में से किस नेशनल पार्क का नाम बदलकर राम गंगा राष्टिय उद्यान करने का प्रस्ताव किया गया है जीम कारवेट नेशनल पार्क केंद सरकार ने जीम कारवेट नेशनल पार्क का नाम बदलकर राम गंगा नेशनल पार्क करने का प्रस्ताव रखा है जीम कारवेट राष्टिय उद्यान उत्राखंड के नैनी ताल जीरे में अस्तीत है नेक्स्ट कोईचन जे जीरो क्रेटर कहां अस्थीत है मंगल गरह पर गुरु घासी दास राष्टिय उद्ध्यान कहां अस्थीत है तो ये 36 गढ़ में अस्थीत है भारत किस देश के साथ मिलकर सन्युक्तिसेनी परसिक्षन अभ्यास अजे वारियर को आजोजित करता है युनाइटेड किंग्टम के साथ नेक्स्ट कोईचन वर्स 2021 में संसद की किस समीती ने अपनी अस्थापना के 100 वर्स पूरे किये है लोक लेखा समीती निमलिकित में से किस संस्था द्वारा ACI सक्ति सुचकांग जारी किया जाता है लोवी इंसीचूट के द्वारा ओप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा लोवी इंसीचूट दोस्तो आज की वीडियो में पहला सेट कॉम्प्लिट हो गया तो दोस्तो कैसा लगा ये वीडियो? कॉमेंट करके ज़रुर बताईए क्या वीडियो आपको अच्छा लगा? या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ-साथ आपके उन फ्रेंस को भी हैल्प कर सकता है तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो सेयर किजिए अगर कोई doubt है या कोई सवाल है तो comment section में लिखिए मैं कोशिश करूँगा जल्दी reply करने का तो चलिए अब मिलते हैं next video में दूसरा set के साथ तब तक के लिए bye bye take care